हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त Dr Kamal Mittal. दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जो कि अमूमन मैं ये कहूँगा कि हर तीसरे बंदे को ये दिक्कत आ रही है, क्योंकि हर आदमी आज की डेट के अंदर पैसा कमाने के लिए लगा लीजिए या ऐसी परिस्थितियों से गुजर रहा है जिसकी वजह से वो तनाव में जी रहा है, या आप ये कहेंगे कि हर आदमी को कभी किसी बीमारी की टेंशन हो गई है कि ये बीमारी आ गई है, इससे कैसे निकलें, अपने परिवार को कैसे बचाएं। तो दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं वो और कुछ नहीं, हमारा ही एक शरीर का वो अभिन्न अंग जिसके बिना ये लगा लीजिए कि भी हम ये कहेंगे ज़िंदगी असंभव सी है, अगर उसी के अंदर ही अगर कुछ हो जाए तो क्या दिक्कत करता है दोस्तों। वही एक ऐसा शरीर का अंग जिसमें दिक्कत आ जाए तो वो सिर दर्द कर सकता है। हाँ दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, उसका मतलब है माइग्रेन। माइग्रेन दोस्तों क्या होता है, सबसे पहले तो हम ये जानेंगे, फिर इसके क्या लक्षण होते हैं, फिर इसके क्या अलग-अलग टाइप होते हैं, फिर इसमें क्या घरेलू उपाय हम कर सकते हैं, फिर इसके अंदर क्या हम आयुर्वेदिक इलाज कर सकते हैं। आज हम सारा कुछ इस वीडियो के अंदर जानेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और मेरे साथ आप इस वीडियो में लगातार इसी तरह बने रहें। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि माइग्रेन होता क्या है। माइग्रेन का मतलब होता है दोस्तों कहीं ना कहीं खून की धमनियों के अंदर सुकड़ुन का आ जाना। सुकड़ुन क्या होती है दोस्तों, खून की धमनियां जब सिकुड़ जाती हैं तो वहाँ पे वो दिक्कत करती हैं, जिस वजह से हमारे को माइग्रेन हो जाता है। और माइग्रेन दोस्तों अब हम कहेंगे कि भी इसमें क्या होता है, कई बार क्या होता है, कईयों को सीधे हाथ की तरफ हो जाता है, सीधे सिर की तरफ, कई बार कईयों को उल्टे की तरफ हो जाता है, कई बार कहीं एक तिहाई जनता को मैं कहूँगा दोनों तरफ भी होता है। तो दोस्तों इसके अंदर और हम जानते हैं कि भी क्या धीरे धीरे किन को ज़्यादा होता है। जैसे हम बात करें आदमियों के अंदर औरतों की कंपैरिजन माइग्रेन होने की संभावना कम होती है, और औरतों में ज़्यादातर जो माइग्रेन होता है दोस्तों, जब उनको मेंसेस हो जाती है उस दौरान के अंदर उनको माइग्रेन ज़्यादा होता है। और अगर हम बात करें दोस्तों इसके अंदर माइग्रेन की, तो माइग्रेन जो होता है दोस्तों, जो बंदा स्ट्रेस में ज़्यादा रहता है, अब हम इनके इसके कारण जानते हैं कि भी क्या हो सकता है। जैसे मैंने एक बताया कि भी माहवारी के दौरान में औरतों को हो सकती है, दूसरा जब तनाव में रहता है कोई आदमी उसको हो सकती है, तीसरा जैसे ही एटमॉस्फेयर ने चेंज लिया, सर्दी से गर्मी, गर्मी से, से सर्दी, तो उस टाइम हो सकता है। और क्या कारण हो सकता है दोस्तों, और इसका कारण हो सकता है कि भी जेनेटिक यानी पारिवारिक, माँ को था, बाप को था तो उससे हमारे को आ गया, दादा को था तो उससे हमें आ गया। और क्या कारण हो सकता है दोस्तों, बीपी का बढ़ना, या जिन लोगों को ज़्यादा तनाव में रहते हैं, तनाव की वजह से स्ट्रेस लेते हैं, उनको हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि भी किन इसकी क्या क्या मतलब अलग अलग टाइप होती हैं। दोस्तों जो माइग्रेन होता है, माइग्रेन की कई कारण होते हैं।
और उन कारणों के हिसाब से उसकी टाइप होती हैं। जैसे कि भी एक माइग्रेन का टाइप होता है कि भी जो वस्कुलर होता है, वस्कुलर माइग्रेन जो होता है दोस्तों वो वो होता है जो हमारे जो गर्दन का हिस्सा है यहाँ पे होता है, जिसकी वजह से क्या होगा दोस्तों, हमारी जो नेक है इसके अंदर रिजिडिटी आ जाएगी, यानी अकड़न आ जाएगी, हमें सांस की दिक्कत आ जाएगी। दूसरा दोस्तों जो माइग्रेन का जो टाइप है वो क्या होता है दोस्तों, हमारा हेमिप्लेजिक होता है। हेमिप्लेजिक का मतलब जो हमारा आधे सिर से लेके सिर से लेके पैर तक का हिस्सा पूरा पूरा हमारा काम करने में असमर्थ हो जाता है, यानी ऐसा लगता है जैसे लकवा मार गया हो। और कारण क्या होता है, ऑप्थेल्मिक होता है। ऑप्थेल्मिक का मतलब हमारे जिस साइड की हिस्से के अंदर वो अटैक करेगा उस साइड की हमारी आंख जो है हिलना बंद हो जाएगी। और क्या करता है दोस्तों, स्टम जो स्टमक के अंदर अगर हम बात करें तो पेट के अंदर भी हमारा अगर मान लो माइग्रेन का जब अगर अटैक होगा तो क्या होगा, सिर के दर्द के साथ में पेट का दर्द भी होगा। तो इस तरह से करके दोस्तों इसकी अलग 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 मैंने आपको ये टाइप बताई कि ये होता है। और इन टाइपों के साथ में जो मेन टाइप है दोस्तों वो क्या है, जिस माइग्रेन में लगातार सिर में दर्द बना ही रहना, वो एक इमरजेंसी का एक कारण बनता है कि भी उसके अंदर क्या होता है कि आप चाहे कोई भी पेन किलर दे लो, आपका माइग्रेन वो ठीक नहीं होता। तो दोस्तों इसके अंदर होता क्या है, अब हम बात करेंगे कि भी जैसे हमने कारण जान लिया, हमने टाइप जान ली, अब हम इसके लक्षण जानेंगे कि होता क्या है। लक्षणों में क्या होगा दोस्तों, मरीज को सिर में दर्द रहेगा और इसके अंदर एक अलग सी तरह का सिर में दर्द होता है, आम सिर दर्द जैसा सिर दर्द नहीं होता, इसमें चबके मार के सिर दर्द होता है, जैसे चबक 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 टाइप का, जैसे ऐसे लगेगा जैसे फड़कन हो रही हो। और दोस्तों इसके अंदर क्या होगा, जी मचलाएगा, चक्कर आएगा। और क्या होगा दोस्तों, इसके अंदर हाथ पैर सुन्न हो सकते हैं। और दोस्तों इसके अंदर क्या हो सकता है, इसके अंदर हमारा हमें ये लगेगा जैसे शरीर सुन्न पड़ गया है। इस तरह के अगर हमारे को लक्षण आते हैं और साथ में जैसे मैंने अब टाइप के हिसाब से बताया कि एक साइड का हिस्सा अगर हमारा ऐसा लगे कि भी काम नहीं कर रहा, पेट में अगर दर्द लगे सिर के दर्द के साथ, तो ये सारे के सारे दोस्तों हमारे लक्ष्य वो जो इसके ये लगा लक्षण हैं कि भी जो माइग्रेन के अंदर जो ये, ये लक्षण आते हैं। अब दोस्तों अब हम जानते हैं हमारे घरेलू उपायों के अंदर कि माइग्रेन अगर हमें हो ही गया तो हम क्या करें, घरेलू उपाय घर में कैसे एकदम ठीक कर लें। सबसे पहले बात तो ये है कि दोस्तों तनाव ना आए, इसके लिए योग योगा आप या सैर आप हरी घास के अंदर डेली आप करें तीस मिनट की। दूसरा दोस्तों इसके अंदर आपने क्या करना है, आपने क्या करना है दोस्तों, दूध जो होता है हमारा, दूध को आपने गुड़ होता है जो उसके साथ आपने पीना है। गुड़ ले लें और दूध ले लें, जैसे एक डली इतनी गुड़ खाएं और साथ में फिक्का दूध पी लें, ये एक बहुत बढ़िया इसका टोटका है। और दोस्तों इसके अंदर मैं एक और बताऊंगा टोटका, इमरती जो होती है दोस्तों, जो हमारी दाल की बनी इमरती है, उसको भी अगर आप दूध के साथ ले लेते हैं तो बहुत ही बढ़िया हमारे अंदर माइग्रेन को ठीक करने का एक बहुत अच्छा साधन बनता है। और क्या करना है दोस्तों, देसी गाय का घी, देसी गाय का जो घी है हमारी, उस गाय को आपने के घी को आपने अपनी नासा के अंदर डाल लेना है। अगर किसी को मान लो ना मिले प्योर घी तो आपने क्या करना है, बादाम रोगन बाजार में आता है, उस बादाम रोगन की दो दो बूंद नाक में डाल लें सोते हुए, और साथ में एक चम्मच भर आप दूध में डाल के भी पी लें तो आपको बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। और क्या करें दोस्तों, दालचीनी अमूमन सभी के घरों में होती है, दालचीनी ले लें आप, दालचीनी को पीस कर एक पेस्ट बना लें और उस पेस्ट को अगर आप माथे के ऊपर अगर आप लेप करके सो जाते हैं तो आपको बहुत अच्छा आराम मिलता है। लौंग अदरक, लौंग और अदरक को दोस्तों अगर आप उबाल लेते हैं, उबालने के बाद में उसका काढ़ा बना लेते हैं और उसके अंदर एक चुमटी नमक डाल लेते हैं, तो अगर इसके इस काढ़े को दोस्तों अगर आप इसको पी लेते हैं घूंट घूंट करके तो आपका जो माइग्रेन का या सिर दर्द है वो शांत हो जाएगा। वो क्यों होगा? क्योंकि अदरक के अंदर जो हमने नमक डाला और हमने इसके अंदर लौंग डाला तो हमारा त्रिदोष शांत हो जाता है, वात पित्त कफ तीनों हमारे शांत हो जाएंगे। ये दोस्तों हमने सारे के सारे आपको घरेलू उपाय बताए। और दोस्तों इसके अंदर अगर हम आयुर्वेदिक दृष्टिकोण की बात करें, क्योंकि जैसे मैं आयुर्वेदिक डॉक्टर हूं तो हमारा लास्ट तो वही बनता है कि हम आयुर्वेदिक से कैसे लोगों को ठीक करें। त्रिभुवन कीर्ति रस दोस्तों, त्रिभुवन कीर्ति रस जो होता है, और साथ में आप दोस्तों क्या करें, गोदंती भस्म का जो मतलब वो है, वो उस दोनों को मिश्रण के साथ में सीतोपलादी चूर्ण, इन तीनों आइटमों को आप ले लें दोस्तों। इन तीनों आइटमों को आप अगर पाँच ग्राम सवेरे पाँच ग्राम शाम को अगर मिक्स करके ले लेते हैं तो आपका जिस भी तरह का माइग्रेन है बहुत जल्दी ठीक होने वाला है दोस्तों। और इसके साथ ही आप दोस्तों जो हमारे ब्रेन टॉनिक जटामांसी है जैसे, इनको भी अगर आप इसके अंदर डाल लेते हैं तो बहुत बढ़िया लाभ मिलता है। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं, और अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को जरूर इसको शेयर करें। इसी के साथ ही दोस्तों मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय आयुर्वेदा, जय भारत।